iQOO gaming smartphone बनाने के लिए जाना जाता है। कंपनी ने कई स्मार्टफोन्स को मिड रेंज सेगमेंट में भी पेश किया है। हाल ही में iQOO Neo 7 को लॉन्च किया गया है। इसको तीस हजार के प्राइस सेगमेंट में उतारा गया है। कंपनी ने कहा है कि इसमें कई अपग्रेड्स किए गए हैं। iQOO Neo 7 के डिस्प्ले को लेकर अच्छी बात है कि इसमें AMOLED panel का इस्तेमाल किया गया है। इसका साइज 6.78 इंच का है और ये 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। गेमर्स के लिए खास इसमें 120 हर्ट्ज टच सैंपलिंग रेट का इस्तेमाल किया गया है। फोन में H D R ten plus और वाइडवाइन एल वन का सर्टिफिकेशन दिया गया है, जिस वजह से आप नेटफ्लिक्स और दूसरे ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर कंटेंट को फुल रेजोल्यूशन में देख सकते हैं। iQOO Neo 7 के रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। इसका प्राइमरी कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का है। इसके साथ दो मेगापिक्सल का डेप्थ और दो मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा दिया गया है। iQOO Neo में कंपनी ने MediaTek Dimensity 8200 processor दिया है। इसके साथ माली G six hundred ten G P U भी दिया गया है। कंपनी ने बताया है कि प्रोसेसर में मीडियाटेक के हाइपरएंजिन 6.0 गेमिंग टेक्नोलॉजी को भी इंटीग्रेट किया गया है। इससे यूजर्स को फास्टर और स्मूथ फ्रेम रेट्स मिलते हैं। यानी गेमिंग से लेकर दूसरे कामों में ये फोन आपको निराश नहीं करेगा। ये एंड्रॉयड 13 बेस्ड फनटच ओएस पर काम करता है। इसका यूजर इंटरफेस या यूआई काफ़ी सिंपल है और आपको पसंद आएगा। हालांकि ब्लॉटवेयर की वजह से निराश हो सकते हैं, लेकिन आप कई थर्ड पार्टी ऐप्स को डिसेबल या अनइंस्टॉल कर सकते हैं। iQOO Neo 7 में 5000 mAh की बैटरी दी गई है। ये आसानी से पूरे दिन तक चल जाती है। सबसे अच्छी बात है कंपनी ने इसके साथ 120 वॉट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया है। इससे आधे घंटे से भी कम समय में इसको फुल चार्ज किया जा सकता है। इसको आप एवरेज यूज के साथ आसानी से पूरे दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। iQOO Neo 7 आपकी लगभग सभी जरूरतों को पूरा कर देगा। हालांकि केवल कैमरा डिपार्टमेंट को छोड़ दिया जाए तो आप इसकी परफॉर्मेंस और दूसरी चीजों से इंप्रेस होंगे। इस पर आसानी से आप हाई रेजोल्यूशन में मूवी स्ट्रीम कर सकते हैं। अगर आपका बजट तीस हजार के करीब है तो आप इस फोन के साथ जा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करें। कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।